हेलो, राधे राधे। आज मैं जो वीडियो चोली की डाली थी उसका घेरा लगाना सिखाऊँगी और कितना सुंदर घेरा लगाऊँगी वो सब आपको वीडियो में बनाकर दिखाऊँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये मैंने घेरा बनाना शुरू कर दिया है। दो फंदे बटन पट्टी वाले रखकर सब फंदों के ऊपर मैं फंदे बढ़ाऊँगी, एक का दो, एक का दो, इस तरह एक का दो, एक का दो करके इस पूरी सिलाई को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। और लास्ट वाले तीन फंदों के ऊपर मैं फंदे नहीं बढ़ाऊँगी और शुरू वाले तीन फंदों के ऊपर भी मैंने फंदे नहीं बढ़ाए हैं। तो चलिए मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे कैसे डिज़ाइन डालूँगी। मैं उल्टी सिलाई बना लूँगी। उल्टी सिलाई में कोई फंदा नहीं बढ़ाना है। सीधी सिलाई में फंदे बढ़ा चुकी हूँ तो उल्टी सिलाई ऐसे ही उतारूँगी, उल्टी उल्टी। लीजिए मैं उल्टी सिलाई उतार चुकी हूँ, मेरे फंदे बढ़ चुके हैं। तो चलिए अब मैं डिज़ाइन डालकर दिखा देती हूँ एक बार। दो रेड बनाऊँगी और दो येलो, दो रेड, दो येलो, इस तरीके से सीधी सिलाई में मैं पूरी सिलाई कंप्लीट कर ली थी। और उल्टी सिलाई में रेड वाले उल्टे बनाऊँगी और येलो वाले सीधे बनाऊँगी और रेड वाले उल्टे और येलो वाले सीधे, इस तरीके से मैंने ये डिज़ाइन डाल लिया था। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये डिज़ाइन मेरा कंप्लीट हो गया। अब मैं उल्टी सिलाई में सारे फंदे येलो ऊन से ही बनाऊँगी, रेड को नहीं लगाऊँगी। और बिल्कुल सिंपल तरीके का डिज़ाइन है, आप आसानी से बना सकते हैं इस डिज़ाइन को अगर ध्यान से देखेंगी तो। लीजिए ये उल्टी सिलाई भी मैंने कंप्लीट कर ली है। अब मैं ग्रीन वाले ऊन से डिज़ाइन डालूँगी। ये तीन फंदे बटन पट्टी के उतार कर और दो फंदे बिना बने उतार लूँगी और फिर दो फंदे हरी ऊन से बनाऊँगी, सीधे ही बनाऊँगी दो फंदे में, और येलो कलर वाली ऊन के दो फंदे बिना बने उतारूँगी। ये दो फंदे येलो बिना बने उतार चुकी हूँ। अब दो फंदे मैं ग्रीन वाली से बनाऊँगी और फिर दो फंदे येलो वाले से, इस तरीके से मैं पूरी सिलाई कंप्लीट कर लूँगी। फिर आगे दिखाती हूँ मैं कैसा डिज़ाइन डालूँगी।
येलो वाले धागे को भी साथ ही चलाना है, ग्रीन वाले में लपेट कर साथ ही लेके चल रही हूँ मैं। ये डिजाइन डलने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। चलिए इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ। अब येलो कलर वाली ऊन से बनाऊंगी मैं दो फंदे बटन पट्टी वाले और दो फंदों को फिर मैं सीधा बनाऊंगी और जो ग्रीन वाले फंदे हैं उनको उल्टा बनाऊंगी। अब धागा पीछे की साइड किया, येलो वाले धागे को साथ लेके चलना है। धागा पीछे की साइड किया और दो फंदों को ग्रीन वाले को उल्टा बनाया और फिर धागा आगे की साइड किया और येलो वाली ऊन से दो फंदों को सीधा बनाया और फिर धागा पीछे की साइड किया ग्रीन वाला और फिर दो फंदों को बनाया और फिर येलो वाली ऊन से दो फंदों को सीधा ही बनाऊंगी। तो इस तरीके से मैं इस सिलाई को मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर लूँगी, फिर आगे दिखाती हूँ कैसे बनाऊंगी। लीजिए इस सिलाई को मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब मैं येलो कलर वाली ऊन से सीधी सिलाई बनाऊंगी और दो फंदे बटन पट्टी के रखकर सब फंदों के ऊपर फंदे फिर से बढ़ाऊंगी मैं। एक का दो, एक का दो, एक का दो, इस तरीके से मैं ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लूँगी। और लास्ट वाले दो फंदों के ऊपर मैं फंदे नहीं बढ़ाऊंगी, वो बटन पट्टी के लिए रखे हुए हैं। तो इस तरीके से मैं ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ।
इस तरीके से कंप्लीट करनी है। लीजिए मैंने येलो वाली ऊन से भी सिलाई कंप्लीट कर ली और एक लाइन रेड वाली ऊन से भी डिज़ाइन डाल लिया, जैसे ग्रीन डाला था वैसे ही। तो चलिए अब मैं स्वेटर को कंप्लीट कर देती हूँ। ये दो फंदे मैंने बना लिए हैं और फिर सिलाई को टर्न करके उसी दो फंदों को फिर से बनाना है। अब की बार मैं तीन फंदे बनाऊंगी, एक, दो और तीन, और फिर टर्न कर लूँगी, इसी तीन फंदों को फिर से बनाऊंगी। अब की बार मैं चार फंदे बनाऊंगी, एक फंदा बिना बना उतार के, और फिर एक, दो, तीन और ये चार। अब फिर टर्न कर लूँगी, चार फंदों को फिर से बनाऊंगी। अब टर्न करके फिर मैं पांच फंदे बनाऊंगी। अब मैं फंदों को बंद करूंगी। ये दो का एक किया और फिर दो का एक कर दूंगी। इस तरीके से मैं चार फंदों को घटाऊंगी और इसी डिज़ाइन को कर दूंगी कंप्लीट। फिर आगे वाली पत्ती बनाऊंगी इसी डिज़ाइन से, दो फंदों से ही शुरू होगी वो पत्ती भी। लीजिए मैं चार फंदे बंद कर चुकी हूँ। ये इस तरीके से बनेगी। अब ये दो फंदे हो गए हैं। आगे वाली सिलाई से मैंने एक फंदा और ले लिया था बनाते हुए। अब सिलाई को टर्न कर लिया और फिर से दो फंदों को बनाऊंगी मैं, एक और ये दो। अब टर्न करके मैं तीन फंदों को बनाऊंगी। पहले वाले फंदे को बिना बना उतार लिया, एक और दो, ये तीन फंदे बना चुकी हूँ, एक, दो और ये तीन, क्योंकि पहले वाला फंदा बिना बना उतारा था इसलिए। अब मैं बनाऊंगी चार फंदे। ये पहले वाला फंदा बिना बना उतार के तीन फंदे और बनाऊंगी।
एक, दो, तीन और ये चार। और फिर सिलाई को टर्न कर लिया, फिर इन चार फंदों को फिर से बनाऊंगी मैं। और अब मैं फिर से टर्न कर लूँगी। और अब की बार मैं पांच फंदे बनाऊंगी। लीजिए पांच फंदों को बना लिया और फिर से टर्न कर लिया है। और अब मैं फंदे बंद करूंगी, चार फंदों को बंद करूंगी अब मैं। ये दो का एक और फिर दो का एक और फिर दो का एक, इस तरह करके मैं चार फंदों को बंद कर दूंगी और एक फंदा बचाऊंगी और फिर अगली सिलाई में से लेके एक फंदा और फिर से डिजाइन शुरू कर दूंगी। और ये इस तरीके से दिखेगा पूरी स्वेटर में। तो चलिए इसको मैं कंप्लीट कर देती हूँ, फिर दिखाती हूँ कितनी सुंदर ड्रेस बनकर तैयार हुई है Gopal Ji की। लीजिए ये मैंने पूरी स्वेटर में ये डिज़ाइन लगा दिया है और बहुत ही सुंदर स्वेटर लग रही है। आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी, नई आइडिया, नई कोई गोपाल की ड्रेस के साथ या नई कोई कुर्ती डिज़ाइन के साथ। राधे राधे।